नमस्कार बच्चों, आपका ऑनलाइन क्लास में स्वागत है और आज हम पढ़ेंगे स्वर ज्ञान। आज हम क्या पढ़ेंगे बच्चों? स्वर ज्ञान। पहले हमने स्वरों के बारे में वैसे तो पिछली कक्षा में पढ़ लिया था, लेकिन आज हम इसे पुनः दोहराएंगे। हमने स्वरों को पढ़ लिया था, पर आज हम इसे पुनः दोहराएंगे। स्वर वे होते हैं जिन्हें मात्राओं के रूप में प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आप लिखते हो माता, माता के अंदर लगती है आ की मात्रा। तो ये सारे जो है अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह, इन सभी स्वरों की मात्राएं बनती हैं। ठीक है, तो हम फिर से इसे पुनः दोहराएंगे, आप भी मेरे साथ रिपीट करना। अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह। फिर से अंग और अह। ठीक है बच्चों, अब हम पढ़ेंगे व्यंजन के बारे में। वर्णमाला में दो भाग होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वरों का मात्राओं के रूप में प्रयोग किया जाता है और व्यंजन वे होते हैं जिन पर मात्राएं लगती है। तो इनका प्रयोग तो किसके रूप में होगा? मात्राओं के रूप में। और मात्राएं लगती किस पे है? तो वो है व्यंजन। आपको यहाँ पे व्यंजन लिखे हुए दिखाई दे रहे हैं बच्चों, जो मैंने पर्पल कलर से लिखे हैं वो है आपके व्यंजन। अब हम इसे एक साथ मिलकर पढ़ते हैं। पिछली कक्षाओं में आपने कुछ इस तरीके से पढ़े होंगे, क से कबूतर, लेकिन इस बार आपको सिर्फ क, ख, ग कुछ इस प्रकार पढ़ना है। चलो मेरे साथ रिपीट करो, दोहराते रहे। क, ख, ग, ग, ड। एक मिनट। च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श श श, त्र, ज्ञ। यहाँ पर आपने देखा होगा चारों क्या, चारों के एक ही आवाज निकल रही है, वो है श श श श, त्र, ज्ञ। वापस से एक बार फिर से दोहराते हैं अपन इसे। क, ख, ग ग, ण, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श श श, त्र, ज्ञ। अब इसे तो हम इसे वापस पुनः दोहराते हैं। अब स्वर और व्यंजन को एक साथ पढ़ते हैं। अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह, क, ख, ग ग, ड़, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श श श, त्र, ज्ञ। अब देखो, फिर से देख लो एक बार बच्चों ध्यान पूर्वक। स्वर स्वर का प्रयोग कहाँ होता है? स्वर मात्राओं के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। स्वर मात्राओं के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। और व्यंजन जिन पर मात्राएं लगती है वो कौन होते हैं? व्यंजन। देखो, अगर हम देख लो यहाँ पर, जैसे कि हमने ले ली एक ही मात्रा, हमने एक ही मात्रा ले ली और कोई भी यहाँ से एक व्यंजन ले लीजिए, जैसे कि व्यंजन ले लो क, तो हम इन मात्राओं का व्यंजन के साथ कैसे प्रयोग करेंगे? जिन पर मात्राएं लगती है वो होते हैं व्यंजन। तो सबसे पहले हम एक ले लेते हैं कोई भी व्यंजन, क ले लिया है हमने, यहाँ पर लिख देती हूं मैं क, और उन पर स्वरों का प्रयोग किस प्रकार होगा, वो कुछ इस प्रकार होगा। हमने ए को चूज किया है तो हम इस पर क्या लगाएंगे? ए की मात्रा। तो क और ए को साथ में पढ़ेंगे अपन, क ए, के। सुनाई दिया आपको? क और ए। पहले व्यंजन को पढ़ना है, फिर स्वर को। क, ए बन गया के। तो आज हमने क्या सीखा बच्चों? व्यंजन और स्वरों का प्रयोग और व्यंजन और स्वर क्या होते हैं और इन्हें पढ़ना और आपको अपने नोटबुक्स में लिखने हैं ये व्यंजन साफ सुथरे तरीके से। इसके साथ ही बच्चों धन्यवाद।